हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम Dsssb TGT natural science का जो पेपर हुआ था सितंबर 2018 में, उसके मैथ्स सेक्शन को सॉल्व करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चन हमारे इस एग्ज़ाम में पूछे गए थे। तो जो TGT Natural Science में मैथ्स सेक्शन था, उसमें जो मैथ्स के क्वेश्चन पूछे गए थे उस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे आज के इस वीडियो में। तो इस वीडियो में हम स्टार्टिंग के फाइव क्वेश्चन को ही सॉल्व करेंगे, जैसे कि आपको यहाँ दिख रहे होंगे question number one, two, three, question number four and question number five. ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं इनका सॉल्यूशन। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो है a solid cylinder of radius eight centimetre and height ten centimetre is melted and recasted into a cone of base radius twenty centimetre, what is the height of the cone. अब इस क्वेश्चन में ये बोला गया है कि एक सिलेंडर है, एक सिलेंडर है जिसका रेडियस और हाइट हमें दे रखी है। रेडियस इसकी जो है वो कितनी है, एट सेंटीमीटर है, और इसकी जो हाइट है वो टेन सेंटीमीटर है। ठीक है, इसको मेल्ट करके एक कोन बनाया गया है। ठीक है, और इसका जो रेडियस है, इसका रेडियस जो है वो ट्वेंटी सेंटीमीटर है। हमें इसकी हाइट पूछी गई है। ठीक है, तो क्या होगा, दोनों का वॉल्यूम सेम होगा। तो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर होता है हमारे पास pi r square h equal होगा वॉल्यूम ऑफ कोन के। तो वॉल्यूम ऑफ कोन होता है वन अपॉन में three pi r one square h one, क्योंकि इसका रेडियस और हाइट अलग है। ठीक है, तो पाई से पाई तो कैंसिल हो रहा है, बाकी सारी वैल्यू हम इसमें रख देते हैं। आर हमारा कितना दे रखा है सिलेंडर का, सिलेंडर का आठ है, तो ये हो जाएगा एट स्क्वायर इंटू एच इसका है टेन इक्वल टू वन अपॉन में थ्री इंटू रेडियस है कोन का कितना ट्वेंटी, तो ट्वेंटी स्क्वायर हो गया इंटू एच वन। ठीक है, हमें एच वन की वैल्यू फाइंड करनी है, कोन की हाइट हमने एच वन ली है। ठीक है, तो इसको सॉल्व करते हैं, तो ये हमारा हो जाएगा एच वन हो जाएगा इक्वल टू, तो यहाँ पर है एट स्क्वायर, तो एट इंटू एट है इंटू टेन, और ये जो थ्री है यहाँ पर डिवाइड में, तो इधर आकर मल्टीप्लाई में होगा, तो ऊपर थ्री आ गया और डिवाइड में आ गया हमारे पास ट्वेंटी का स्क्वायर, मतलब कि ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी। ठीक है, इसे कैंसिल करेंगे, ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल हो गया, टू से कैंसिल करा ये फोर, ठीक है, इसको करा हमने तो ये टेन हो गया और ये टू। अब इसे मल्टीप्लाई करूँगा तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आठ छः अड़तालीस, तो फोर्टी एट अपॉन में टेन आ गया, तो ये हो जाएगा फोर पॉइंट एट सेंटीमीटर। तो जो कोन की हाइट है वो हो गई है फोर पॉइंट एट सेंटीमीटर। तो इसका आंसर हमें क्या दे रखा था, फोर पॉइंट एट सेंटीमीटर सेकंड वाला। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें बोला है एक व्यक्ति ने दस हज़ार की राशि छः प्रतिशत वार्षिक और शेष राशि चार प्रतिशत प्रति वर्ष पर निवेश किया। यदि दोनों योजनाओं में दो वर्ष के लिए साधारण ब्याज बराबर है तो छः प्रतिशत प्रति वर्ष पर कितनी राशि निवेश की गई थी। ठीक है, अब इस क्वेश्चन में ये बोला है कि टोटल दस हज़ार रुपये थे उसके पास। ठीक है, अब दस हज़ार के उसने दो हिस्से किए, ए और बी, हमें नहीं पता वो कितना है। ठीक है, एक हिस्से को उसने सिक्स परसेंट पर दिया और दूसरे को चार परसेंट पे। ठीक है, लेकिन दोनों का जो सिंपल इंटरेस्ट है दो साल का वो बराबर आ रहा है, कितना, टू इयर्स का सिंपल इंटरेस्ट दोनों का क्या आ रहा है, बराबर आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, एक अमाउंट को मैंने एक्स ले लिया, मतलब कि जो ए अमाउंट है उसको मैंने एक्स ले लिया, तो दूसरा अमाउंट क्या हो जाएगा, दस हज़ार में से एक्स माइनस कर दूंगा। ठीक है, तो ये इसका प्रिंसिपल हो गया और ये इसका प्रिंसिपल हो गया। ठीक है, ये पी वन और ये पी टू। अब इसमें बोला है कि दोनों का जो सिंपल इंटरेस्ट है वो बराबर है, तो दोनों केस का जो सिंपल इंटरेस्ट है वो इक्वल होगा। तो यहाँ पर सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला लिखते हैं, मतलब कि P one into R one into T one upon में हंड्रेड इक्वल हो जाएगा P two into R two into T two upon में हंड्रेड। हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल हो गया, तो अब क्या बचा है, P one into R one into T one equal to this. तो पी वन हमारे पास एक्स है इंटू आर वन हमारा कितना हो जाएगा सिक्स परसेंट, तो छः और टाइम दो साल का है, इक्वल हो जाएगा पी टू हमारे पास कितना है दस हज़ार माइनस एक्स, are to कितना है चार और टाइम कितना है दो। इसे सॉल्व कर लेते हैं, दो से दो कैंसिल हो गया, चार को काटा ये दो और ये तीन, तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा three x equal to bracket open करेंगे तो ये हो जाएगा बीस हज़ार माइनस टू एक्स। अब इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास, ये माइनस का टू एक्स है तो इधर आकर प्लस का हो जाएगा, तो five x equal to twenty thousand. तो एक्स कितना आ गया हमारे पास बीस हज़ार बटे में पाँच, कैंसिल किया तो कितना हो गया, ये हो जाएगा हमारे पास चार हज़ार। ठीक है, तो एक्स हमने किसको माना था, प्रिंसिपल फर्स्ट को, पी वन हमारा आ गया चार हज़ार और टोटल कितना था दस हज़ार, तो पी टू कितना हो जाएगा छः हज़ार। हमसे पूछा क्या है, छः प्रतिशत प्रति वर्ष पर कितनी राशि निवेश की गई थी? तो छः प्रतिशत पे क्या क्या आया था, पी वन, ठीक है। तो पी वन हमने एक्स लिया था, तो एक्स कितना हो गया, चार हज़ार। तो आंसर हो जाएगा इसका फोर थाउजेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक व्यक्ति पिचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की गति से तीस किलोमीटर की दूरी और साठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से पचास किलोमीटर की दूरी तय करता है। पूरी यात्रा के लिए उसकी औसत गति क्या है? ठीक है, तो इस क्वेश्चन में ये बोला है कि एक व्यक्ति जो है, ठीक है, स्टार्टिंग का जैसे ये ए से बी तक का जो डिस्टेंस है वो तीस किलोमीटर का है, ठीक है। ये डिस्टेंस जो है वो किस स्पीड से करता है, सेवेंटी फाइव किलोमीटर पर आवर की स्पीड से करता है। और दूसरा जो है बी से सी तक का जो डिस्टेंस है वो पचास किलोमीटर का है, ठीक है। इसकी जो स्पीड है साठ किलोमीटर पर आवर की स्पीड से कवर करता है। तो हमसे पूछा है कि जो इसकी एवरेज स्पीड होगी वो क्या होगी। तो पहले एवरेज स्पीड का फॉर्मूला देख लेते हैं, औसत गति का। तो एवरेज स्पीड, जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं, औसत गति बोलते हैं, ठीक है, उसका होगा total distance, total distance upon में टोटल टाइम, ठीक है। तो टोटल डिस्टेंस हमारा कितना हो जाएगा, ये तीस और पचास अस्सी हो गया, लेकिन टोटल टाइम हमें नहीं दे रखा, तो पहले टाइम निकालते हैं। तो पहले कैसे करेंगे, यहाँ पर दो टाइम निकलेंगे, एक ए से बी तक का और एक बी से सी तक का। तो ये मैंने टी वन ले लिया टाइम और इसका टी टू ले लिया। तो हमारे पास जो टाइम का फॉर्मूला होता है, टाइम का फॉर्मूला होता है वो होता है डिस्टेंस, डिस्टेंस दूरी बटे में चाल, मतलब कि स्पीड, ठीक है। तो टी वन कैसे निकलेगा, पहले केस में हमारे पास डिस्टेंस दे रखा है तीस और टाइम स्पीड कितनी दे रखी है पिचहत्तर, तो इसको कैंसिल किया तो ये जाएगा दो बटे पाँच घंटे, टू अपॉन फाइव आवर हो गए, ठीक है। तो ये तो पहला टाइम आ गया। ऐसे ही दूसरा टाइम निकालेंगे, मतलब कि टी टू, उसके लिए भी सेम है, डिस्टेंस कितना लगा था दूसरे केस में पचास किलोमीटर है और जो स्पीड है उसकी वो साठ है, तो पचास बट्टे साठ कैंसिल करा तो पाँच बट्टे छः घंटे। तो हमारे पास जो टोटल टाइम आएगा, टोटल टाइम वो हो जाएगा T one plus T two, ठीक है। टी वन क्या है दो बट्टे पाँच और टी टू क्या है पाँच बट्टे छः। तो इसको ऐड करा तो हमारे पास कितना आ गया, एलसीएम तो हमारा तीस हो गया, ये बारह और ये पच्चीस, तो कि सैंतीस बट्टे में तीस घंटे हो गए, ठीक है। अब हमारे पास टोटल टाइम भी है और टोटल डिस्टेंस कितना दे रखा है, तीस और पचास अस्सी।
अस्सी किलोमीटर है, ठीक है। तो हमें एवरेज स्पीड निकालना है। एवरेज स्पीड जो है वो हो जाएगा टोटल डिस्टेंस, मतलब कि अस्सी किलोमीटर बटे में टोटल टाइम सैंतीस बटे तीस। तो इसको सॉल्व करेंगे तो अस्सी गुना तीस बटे में सैंतीस, तो आठ तीन चौबीस, चौबीस सौ बटे सैंतीस, ठीक है। इसको अगर मैं कैंसिल करूँगा, डिवाइड करूँगा, तो हमारा जो आंसर आएगा वो आएगा six four point eight six. अब इसमें बोला था एक दशमलव स्थान तक सही, मतलब कि वन डेसिमल प्लेस तक करना है। तो यहाँ पर जो सेकंड नंबर है वो सिक्स है, तो राउंड ऑफ करेंगे इसको तो ये हो जाएगा sixty four point nine kilometre per hour. तो इसमें आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक व्यक्ति ने पाँच सौ अस्सी रुपये में एक वस्तु खरीदी और उसकी मरम्मत पर एक सौ बीस रुपये खर्च किए। वह कीमत इस तरह से अंकित करता है कि अंकित कीमत पर बीस प्रतिशत की छूट देने के बाद उसे अट्ठाईस प्रतिशत लाभ मिलता है। सामग्री की अंकित कीमत क्या है? ठीक है, अब इस क्वेश्चन में इसने बोला है कि एक व्यक्ति जो है उसने कोई चीज़ खरीदी पाँच सौ अस्सी रुपये में और उसकी मरम्मत पर उसे सही करने पर एक सौ बीस रुपये खर्च किए। ठीक है, तो उसके लिए जो टोटल कॉस्ट प्राइस होगी, टोटल कॉस्ट प्राइस जो होगी पाँच सौ अस्सी जमा एक सौ बीस, मतलब कि सात सौ रुपये की उसे पड़ी, वो चीज़ जो है सात सौ रुपये की पड़ी। ठीक है, अब आगे बोला है वह कीमत इस तरह से अंकित करता है कि अंकित कीमत पर बीस प्रतिशत की छूट देने पर, मतलब कि यहाँ पर बीस परसेंट का अगर वो डिस्काउंट देता है मार्क प्राइस पे तो उसे अट्ठाईस परसेंट का प्रॉफिट होता है। ठीक है, तो कॉस्ट प्राइस पे अगर मैं प्रॉफिट निकालूं twenty eight percent of seven hundred, क्योंकि प्रॉफिट उसे हो रहा है अट्ठाईस परसेंट, तो सात सौ का अगर मैं अट्ठाईस परसेंट निकालूँ, अट्ठाईस बटे सौ, तो ये कितना हो जाएगा हमारे पास वन नाइन्टी सिक्स रुपीज़ हो गया। ठीक है, ये हो रहा है उसे प्रॉफिट। ठीक है, ये प्रॉफिट हो रहा है। अब हमारे पास कॉस्ट प्राइस ये था उसका और उसे प्रॉफिट इतना हो रहा है, तो मतलब कि उसका जो सेलिंग प्राइस होगा वो कितना हो जाएगा, सात सौ जमा एक सौ छियानवे, तो ये हो जाएगा आठ सौ छियानवे रुपये उसका सेलिंग प्राइस हो गया। अब हमें निकालना क्या है कि उसका मार्क प्राइस, अंकित कीमत क्या होगी। ठीक है, तो जो मार्क प्राइस है उसका फॉर्मूला होता है सेलिंग प्राइस इंटू हंड्रेड अपॉन में हंड्रेड माइनस डिस्काउंट ठीक है, तो सेलिंग प्राइस कितना दे रखा है हमें, eight nine six into hundred और डिस्काउंट कितना है बीस प्रतिशत का, तो सौ में से बीस घटाएंगे तो कितना बचा, अस्सी बचा। तो इसे कैंसिल करते हैं, ज़ीरो ज़ीरो कट गया, ठीक है, और इसे काटा दो से तो ये चार हो गया, और ये फोर फोर एट, दोबारा दो से काटा तो ये गया टू टू फोर, और दो से काटा तो वन वन टू। तो एक सौ बारह को दस से गुना करा तो जो मार्क प्राइस है, अंकित मूल्य जो है वो कितना हो जाएगा, वन वन टू ज़ीरो, मतलब कि ग्यारह सौ बीस रुपये। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number fourth. Next question है, एक काम को ए और बी एक साथ छत्तीस घंटे में, बी और सी एक साथ पैंतालीस घंटे में तथा सी और ए साठ घंटे में पूरा कर सकते हैं। कितने दिनों में साठ कितने दिनों में बी साठ प्रतिशत काम को पूरा करेगा? ठीक है, तो इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें दिया हुआ है जो ए और बी हैं, ए और बी कितने दिन में करते हैं, छत्तीस घंटे में करते हैं। बी और सी जो हैं वो करते हैं पैंतालीस घंटे में, और सी और ए जो हैं वो करते हैं साठ घंटे में। ठीक है, तो इनका अगर मैं एक दिन का काम निकालूं ए और बी का तो ये हो जाएगा एक बटे छत्तीस, बी और सी का निकालूं तो एक बटे पैंतालीस, और सी और ए का निकालूं तो एक बटे साठ। तो अब मैं अगर इनको ऐड करूं तीनों केस को, तो A B plus B C plus C A, तो ये हो जाएगा वन अपॉन में thirty six plus one upon में फोर्टी फाइव प्लस वन अपॉन में सिक्सटी। तो यहाँ पर दो बार ए है, दो बार बी है, दो बार सी है, तो ये हो जाएगा हमारा two A plus B plus C equal to, अगर मैं इसका एलसीएम लेता हूँ छत्तीस, पैंतालीस और साठ, तो एलसीएम कितना आएगा, एक सौ अस्सी आएगा। ठीक है, एलसीएम लेके दिखा देते हैं पहले। तो यहाँ पर अगर मैं इन्हें गुना करूँगा तो एक सौ अस्सी आएगा, तो एलसीएम तो आ गया इसका एक सौ अस्सी। तो इसको किससे गुना करेंगे, इसको करेंगे हम किससे, पाँच से, तो एक को पाँच से किया पाँच आ गया। पैंतालीस को किससे करेंगे, चार से, तो ये चार हो गया, और साठ को किससे करेंगे, तीन से, तो ये कितना आ जाएगा हमारा बारह बटे में एक सौ अस्सी, इसको काटा तो एक बटे पंद्रह। ठीक है, तो A plus B plus C दो इसके बटे में आ जाएगा, तो ये आ जाएगा एक बटे तीस। तो तीनों मिलकर कितने कितने दिन में कोई काम करेंगे, तीस दिन में। ठीक है, तीस दिनों में तीनों मिलकर काम को ख़त्म करेंगे। तो हमें निकालना किसका है, बी का। तो तीनों का हमें दे रखा है कितना, तीस दिन में करते हैं, तो A plus B plus C में से अगर मैं ए और सी का काम घटा दूं, माइनस कर दूं ए प्लस सी, तो क्या बचेगा, तो ये तो आ रहा था एक बट्टे तीस, इन तीनों का एक दिन का काम, और ए और सी का कितना है ए और सी का दे रखा है हमारे पास एक बटे साठ, तो इसको सॉल्व किया तो ये एक बटे साठ आएगा, ठीक है। तो ये आ गया हमारे पास बी का एक दिन का काम। तो बी का एक दिन का काम एक बटे साठ है, तो उस काम को वो कितने दिनों में कर रहा है, साठ दिनों में कर रहा है, ठीक है। लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या पूछा है कि वो उस काम के साठ प्रतिशत को पूरा कितने दिनों में करेगा। तो किसी काम का साठ प्रतिशत, तो हमें पूछा क्या गया था कि कितने दिनों में बी साठ प्रतिशत काम को पूरा करेगा, ठीक है। तो साठ प्रतिशत कितना होता है, साठ प्रतिशत होता है साठ बट्टे सौ, काटा इसे तो तीन बट्टे पाँच। तो इस इतने काम को बी कितने दिनों में करेगा, तो इसको मैं उसके एक दिन के काम से भाग कर देता हूँ, ठीक है। तो एक दिन के काम से अगर मैं भाग कर, तो ये जो साठ प्रतिशत काम आया है उसको बी के एक दिन के काम से भाग कर देते हैं, ठीक है। तो तीन बटे पाँच को हम भाग कर देंगे एक बटे साठ से, तो हमारे पास कितना बचेगा, तीन बटे पाँच गुना साठ, कैंसिल किया तो ये आ गया बारह, बारह तिया छत्तीस, तो छत्तीस दिनों में वो साठ प्रतिशत काम को ख़त्म करेगा। तो इसका, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा थर्टी सिक्स। तो ये थे Dsssb के TGT Natural Science का जो पेपर हुआ था उसके मैथ्स सेक्शन के फर्स्ट से लेके फाइव तक के क्वेश्चन का सॉल्यूशन। इसके आगे के क्वेश्चन का सॉल्यूशन हम नेक्स्ट वीडियो में लेकर आएंगे, तो हमारे चैनल से जुड़े रहिए। Thank you.